मेश राशी के जातकों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा, आपको ओफिस में बहुत बड़ी उपलब्दी मिल सकती है, आप अपने बड़ों के साथ अपना व्यावार अच्छा रखे, अनिता आपके गंदे व्यावार से उनके दिल को चोट पहुँच सकती है व्रिशव राशी के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, नौक्री करने वाले जातकों की बात करें तो, नौक्री करने वाले जातकों के लिए आज का दिन ठीक ठाक रहेगा, आपके स्वास्त की बात करें तो, आज आप अपने स्वास्त को लेकर परिशान हो सकत हैं आप अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें अनिता आपकी वाणी के कारण आपका किसी से बहुत बड़ा जगड़ा हो सकता है करक राशी के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा यदि आप से जुड़ा कोई कारे करते हैं तो आज आपके काम बन सकते हैं आप मौकरी में किसी भी प्रकार की कोई रुकावट आ सकती है व्यापार करने वाले जातकों की बात करें तो आज के दिन व्यापारिक वर्क को किनी कारणों से किसी प्रकार का कोई घाटा हो सकता है करनराशी की जातकों के लिए आज का दिन ठीक नहीं रहेगा आपके जीवन मे यदिकारे आपके हिसाफ से नहीं हो रहे हो तो उसको लेकर आप परिशान ना हो धैर बना कर रखे आपके व्यापार में भी उन्नती होगी माता पिता के स्वास्त को लेकर आप प्रसंद रहेंगे तुला राशी के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा आज आपके कार से उच्छे अधिकारी बहुत अधिक प्रसंद रहेंगे नौकरी में आपको उन्नती मिल सकती है आपके अधिकारी आपके कार से प्रसंद होकर आपको प्रमोशन दे सकते हैं प्रिश्चिक राशे के जातकों के लिए आज का दिन थोड़ा सा परिशानी वाला रहेगा। नौकरी करने वाले जातकों की बात करें तो नकारात्मक ग्रहों की इस्तिती से रुखावट आ सकती है जिसके कारण आपका मन बहुत अधिक परिशान हो सकता है। दनुराशी के जातिकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, व्यापार करने वाले जातिकों की बात करें तो आपका व्यापार जैसा चल रहा है उसे वैसा ही चलने दे, अनिता आपके व्यापार में घाटा भी हो सकता है, आपको आपके जीवन साती का भरपूर साथ मिले के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा नौकरी करने वाले जातकों की बात करें तो आज के दिन आप थोड़ा सा परिशान हो सकते हैं आपके कुछ कार बिगड सकते हैं जिसकों लेकर आप परिशान भी सकते हैं कि मीन राची के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा युवा वर्क जातकों की बात करें तो आप मोशनल होकर कोई डाषी लेने से बचे अंनिता वह डिसीजन आप पर भारी पढ़ सकता है आपके स्वास्ते की बात करें तो आपका स्वास्त अच्छा रहेगा